जय माता दी दोस्तों, Jadui Totke में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, नवरात्रि के पवित्र दिनों में नौ दिनों तक माता रानी की उपासना की जाती है। इन दिनों में माँ को प्रसन्न करने के लिए भक्तजन व्रत व पूजा और अनुष्ठान आदि करते हैं। मान्यताओं के अनुसार इन दिनों माँ के नौ स्वरूप की पूजा अर्चना करने से घर में सुख शांति बनी रहती है और माँ भक्तों की सभी मनोकामनाओं को पूरा करती हैं। दोस्तों, हमारे शास्त्रों के अनुसार नवरात्रि व्रत के कुछ नियम बताए गए हैं जिनका पालन करना अति आवश्यक है। तो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि ऐसे कौन से काम हैं जो आपको नवरात्रि के इन नौ दिनों के बीच नहीं करना चाहिए, अन्यथा माता रानी रुष्ट हो सकती हैं। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Jadui Totke को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आपने घर पर कलश स्थापना की है या अखंड ज्योति जलाई है तो पूरे नौ दिनों तक आपको अपना घर खाली छोड़कर जाना नहीं चाहिए। इसके अलावा नवरात्रि के नौ दिनों में दाढ़ी, मूंछ व बाल भी नहीं कटवाने चाहिए। इसके अलावा नवरात्रि में प्याज और लहसुन का उपयोग करना बिल्कुल ही वर्जित होता है। नवरात्रि के दिनों में किसी भी तरह का तामसिक भोजन नहीं करना चाहिए। दोस्तों, नवरात्रि के दौरान व्रत रखने वाले व्यक्ति को काले रंग के कपड़े नहीं पहनने चाहिए। इसके अलावा इस दौरान सिलाई और कढ़ाई भी नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, नवरात्रि के इन पावन दिनों में शारीरिक संबंध बनाने से भी व्रत का फल नहीं मिलता है, इसलिए इस समय आपको पूर्णतः ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। दोस्तों, नवरात्रि के दौरान मांस, मछली और शराब का सेवन करना वर्जित होता है। मान्यताओं के अनुसार ऐसा करना अशुभ होता है। इसके अलावा जो व्यक्ति नवरात्रि का व्रत रख रहा है तो उन लोगों को चमड़े की बेल्ट, चप्पल, जूते, बैग जैसी चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। दोस्तों, कन्याओं को माँ दुर्गा का स्वरूप माना जाता है। यही कारण है कि नवरात्रि में कन्या पूजन यानी कंजक पूजन करना पुण्य फलदायी होता है। माना जाता है कि नवरात्रि के दौरान किसी भी कन्या या महिला का अपमान नहीं करना चाहिए। शास्त्रों में यहाँ तक भी कहा गया है कि किसी भी कन्या का अपमान करना माँ दुर्गा का अपमान करने के बराबर है।
दोस्तों, नवरात्रि में घर की साफ सफाई का विशेष ध्यान रखें। इस दौरान गंदे व बिना धुले कपड़ों का प्रयोग ना करें। तो दोस्तों, नवरात्रि के इन नौ दिनों में आप इन सभी नियमों का पालन अवश्य करें। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।